हम भारतियों का मानना है कि जो लोग गुरे होते हैं वो ज़्यादा खूपसूरत और अट्रैक्टिव लगते हैं चाहे सावली स्किन वाले का नैन नक्स अच्छे ही क्यों न हो अगर उसका रंग ज्यादा गुरा नहीं है तो हम उसे बहुत सुन्दर नहीं मानते हैं क्योंकि क्योंक तरह-तरह के कौस्मäटिक यूज करने लग जाते हैं। मर्केट में आजकर ऐसे ऐसे गोहने वाले क्यामिकल योक्त प्रोडक्ट आ गए हैं जिसका इस्तेमाल आप जब तक करो तब तक ठीक हैं जैसे ही एके स्किन पर करना स्टार्ट-कत avanz president जिसे खोटे-छोटे-छ होता है आज हम आपको एक ऐसे बारे में बताएंगे जिसे इस्तेमाल करने से आपका कलर गुरा होने लगीगा चलिए जानते हैं कौन सा फेस पैक है साब्ली तुझा को गोरा करने वाला फेस बनाने के लिए आपको पाच इंग्रेडियंट चाहिए होगा पहला है कच्चा दूद ने लैक्टिक एसिड होता है यह आपकी तुझा को गुलोईंग बनाने में मदद करता है यह तुझा को फ्री रेडिकल से भी बचा जाते हैं इसलिए इसे तुझा पर लगाने से यह कोशिकाओं में तुरण नई उर्जा भरने का काम करता है और ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाता है तीसरा है चावल का आटा चावल का आटा स्किन वाइटनिंग एजेंट की तरह काम करता है इससे स्किन पर मिखार लाने में म समकदार बनाता है हल्दी का यूज किलिंजर के रूप में भी किया जा सकता है पाचवा इंग्रेडियंट है नीबू नीबू बिटमिन सी का हाइस्ट सोर्स है और बिटमिन सी चेहरे के लिए बेहदी अच्छा माना जाता है इसी वज़ासे ज्यादा तर लोग चेहरे पर लो लाने और उसे जवाब बनाए रखने के लिए लेमन का इस्तेमाल करते हैं आपको तीन चमच पच्चा दूद लेना है दो चमच बेसन लेना है एक चमच चावल का आठा आधा चमच हल्दी और आधा चमच नीमू का रस लेना है इन सबी को अच्छे से मिक्स करके अपन में बग्ने सुझे सब हो ङाइक!